नमस्का राजनमा टीवी पर आपका स्वागत हैं मैं प्रियाम आपके साथ राहूल गांदी की सांसदी जाने के 133 दिन बाद सुप्रीम कोट ने उस फैसले को ही पलड दिया जिसकी वज़े से उनकी सांसदी गई थी सुप्रीम कोट ने मोदी सन्नेम से जुड़े मानहानी केस में रहूल गांदी की दो साल जेल की सजा पर शुकरवार को रोक लगा दी इसके साथी कोट ने नीचली अदालतों के फैसले पर तीन सबसे जरूरी बाते कही पहली हम जानना चाते हैं कि जज ने अधिक्तम सजा क्यों दी ट्राइल जज को फैसले में बताना चाहिए था कि उन्होंने अधिक्तम सजा क्यों दी अगर जज ने एक साल ग्यारा महनी के सजादी होती तो रहुल गांदी को डिस्क्वालिफाइ नहीं क्या जाता दूसरा अधिक्तम सजा के चलते एक लोकसभा सीट बिना संसत के रह जाएगी यह सिर्फ एक व्यक्ति के अधिकार का ही मामला नहीं है यह उस सीट के वोटर्स के अधिकार से भी जुड़ा मामला है तीसरा इस बास से कोई शक नहीं कि भाशन में जो भी कहा गया वो अच्छा नहीं था नेताओं को जनता के बीच बोलते वक्त सावधानी बरतनी चाहिए यह राहूल गांदी का करतव बनता है कि इसका ध्यान रखें इसी के साथ बने रहे है राजनमा टीवी के साथ धन्यवाद